नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चोल प्रशासन के बारे में जानेंगे तथा इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो चलिए बिना देरी किए अपने वीडियो को शुरू करते हैं। जब हम बात करते हैं चोल प्रशासन की, तो चोल प्रशासन 850 से 1200 ईस्वी के बीच चला। यह राजवंश पहला राजवंश था जिसने पूरे दक्षिण भारत को एक ही शासन के अधीन लाने में सफलता प्राप्त करी थी। बात करें चोल प्रशासन के इतिहास के बारे में तो देखो, चोल शासन भारत के इतिहास में अद्वितीय और अभिनव प्रशासनों में से एक था। यह राजवंश पहला था जिसने दक्षिण भारत के राज्यों को एक ही शासन के अधीन ला दिया था। और यही नहीं, सरकार के भीतर की व्यवस्था संगठित, अभिनव और कुशल थी और इसमें पर्याप्त पहलू थे जिनका पह, जिनका पालन आज की सरकारों द्वारा किया जाता है। यानी ने इन्होंने ऐसी व्यवस्था बना रखी थी जिसका पालन आज की सरकारें भी करती है। अब हम समझते हैं यहाँ के राजाओं के बारे में। तो देखो, जब हम बात करते हैं यहाँ के राजा की, तो राज शासन का प्रमुख होने के नाते संपूर्ण साम्राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था की देखरेख भी करता था। राजा साम्राज्य की कार्यपालिका, न्यायपालिका और सैन्य व्यवस्था का प्रधान था और सूत्राधार होता हुआ करता था। यही नहीं, राजा जो था वो युद्ध में सेना का संचालन भी करता था और साथ ही साथ अनेक सेनापतियों की नियुक्ति भी करता था। और इसके अलावा चोल साम्राज्य में नवनिर्मित जितने भी मंदिर हुआ करते थे, मंदिरों के नाम में भी शासकों के नाम पर ही मंदिर के नाम रखे जाते थे। राजा के नीतिगत फैसले जो होते थे वो राजा स्वयं लेता था। इस हिसाब से हम ये कह सकते हैं कि वहाँ पर राजा की शक्ति काफ़ी व्यापक होती थी, क्योंकि चाहे सेनापति का कार्य हो, चाहे न्यायपालिका, चाहे कार्यपालिका, चाहे कोई भी प्रशासनिक कार्य हो, वो राजा के नाम पे हुआ करता था, जिसके कारण से चोल साम्राज्य में राजा की जो भूमिका होती थी वो बढ़ जाती थी। अब हम समझते हैं कि जो चोल साम्राज्य था उसका स्थानीय प्रशासन कैसा हुआ करता था। स्थानीय प्रशासन के बारे में थोड़ा समझते हैं। तो देखो, चोल प्रशासन या चोल शासन काल में स्थानीय शासन जो था वो उनको सर्वाधिक महत्व दिया जाता था। सर्वा मीन स्थानीय शासन क्या होता है, आसपास के छोटे मोटे शासन, ठीक है। चोल साम्राज्य में ना सम्राटी में ग्राम प्रशासन को प्रोत्साहन दिया जाता था। चोल साम्राज्य का प्रशासन ग्राम प्रशासन, नगर नगर सभा, मंडल सभा के द्वारा संचालित होता था। और यही नहीं, ग्राम और नगरों की जो सभाएं होती थी वो प्रजा यानी लोगों के द्वारा संचालित की जाती थी। और इसके अलावा जो संचालन किया जाता था वहाँ पे नाडुओं की सभाएं प्रतिनिधिक हुआ करती थी। जो चोल साम्राज्य था उस साम्राज्य में ना तीन प्रकार की ग्राम संस्थाएं हुआ करती थी, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला है उर, दूसरी है सभा और तीसरी है नगरम। ये पेपर में अक्सर पूछता है कि साम्राज्य में जो चोल साम्राज्य है वहाँ पे कौन सी तीन प्रकार की ग्राम संस्थाएं हुआ करती थी, जिसका आंसर आप ये लिखेंगे उर, सभा और नगरम। इसके बाद आता है कि चोल प्रशासन जो था ना वो तीन अलग-अलग हिस्सों में बटा हुआ था।
जिन्हें केंद्रीय सरकार, स्थानीय सरकार और प्रांतीय सरकार के रूप में जाना जाता था। इस शासन में ना जो राज्य होता था वो वंशानुगत शासकों की सेवा करते थे, यानी वंशानुगत शासन यहाँ पे हुआ करता था। राज्यों का विस्तार करने के लिए राजा को राज्य के दौरों पर जाना पड़ता था। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। केंद्रीय सरकार में पूरी तरह से जो सचिवालय प्रशासन शामिल हुआ करता था वो क्या होता था, प्रशासन को 9 प्रांतीय राज्यों में विभाजित किया जाता था जिन्हें मंडलम के रूप में जाना जाता था। मंडल या मंडला मुंडली के प्रत्येक राज्य के गवर्नर के रूप में जाना जाता था, जो प्रत्येक प्रांतीय राज्य को संभालते थे। मतलब क्या बोल रहा है कि देखो उन्होंने क्या किया था, केंद्रीय सरकार ना, जो केंद्रीय सरकार थी उनकी, उनकी पूरे उनका पूरा सचिवालय उनमें शामिल हुआ करता था। जो उनकी पूरे प्रशासन थी उसको 9 प्रांतों में उन्होंने क्या कर दिया था, बांट दिया था, और जिसको मंडल या मंडलम कहते थे। अब समझते हैं थोड़ा सा आगे। यही नहीं, उन्होंने एक कार्य और किया था। मजबूत और प्रभावी चोल प्रशासन के कारण क्या थे, कि पेपर में क्वेश्चन पूछ सकता है कि चोल प्रशासन इतना मजबूत क्यों था, तो उसके कई कारण थे। देखो, मजबूत प्रशासन के कारण चोल सरकार जो थी वो उन्होंने अपने आप को इतना शक्तिशाली बनाया था क्योंकि उनके जो पड़ोसी थे संपदाओं के साथ बेहतर संबंध बनाने में सफल रहा। जो चोल शासक था वो अपने पड़ोसियों के साथ अच्छे संबंध बनाने में सफल रहे। चोल, चोल सरकारों ने क्या किया, दक्षिण भारत के विभिन्न हिस्सों का सा, समान शासन के तहत एकत्रित करने के कई प्रयास किए, यानी अपने जितने भी पड़ोसी थे और दक्षिण भारत के जितने भी वो थे उनको साथ लाने का प्रयास किया। यह मजबूत और प्रभावी प्रशासन प्रणालियों के कारण ही सफल रही थी। प्रशासन के विभिन्न भागों को क्या किया गया था, अलग-अलग चीज़ों में बंटवारा इनका कर दिया गया था। केंद्रीय प्रशासन जहां राजा के अंतर्गत आता था, वहीं अन्य प्रशासन, राजस्व प्रशासन, सैन्य प्रशासन, प्रांतीय प्रशासन और स्थानीय सरकारें उनके अलग-अलग हिस्सों में आते थे। और ये इन सब का जो उत्तरदायित्व होता था वो अलग-अलग लोगों को दिया गया था ताकि इनका ये अच्छे से समाधान कर सकें। अब हम बात करते हैं चोल अधिकारियों की। तो देखो, चोल अधिकारी जो होते थे वो पहले होते थे ओले। यह ना ओले कौन होते थे, ये वशिष्ठ अधिकारी होते थे जो सम्राट के आदेशों का पालन करता था। ओल राजा के आदेशों का कच्चा मसौदा तैयार करता था। ओले नगयम यह अधिकारी होते थे, ये ओले द्वारा तैयार राजा के आदेश की जांच करते थे। उच्च सरकारी अधिकारियों को पेरुदरम तथा उनसे नीचे अधिकारियों को कहते थे। तो ये वहाँ के कुछ नाम थे और उनके काम थे कि ये जो अधिकारी हुआ करते थे और अधिकारियों के कुछ काम थे। तो इस तरह से पहले हमने सबसे पहले इसके हमने राजा के बारे में पढ़ा कि वहाँ के राजा कैसे हुआ करते थे। इसके बाद हमने पढ़ा वहाँ के स्थानीय शासन कैसे थे और स्थानीय शासन किस प्रकार कार्य करता था। इसके बाद हमने कुछ चोल अधिकारियों के बारे में पढ़ा। अब हम बढ़ते हैं वीडियो के अंत की तरफ कि अब इस चोल प्रशासन का निष्कर्ष क्या निकलता है।
पहला निष्कर्ष ये निकलता है कि चोलवंशी शासकों ने एक कुशल और उदार शासन तंत्र की स्थापना करी। चोल प्रशासन में केंद्रीय व्यवस्था के साथ स्थानीय संस्था जो थी उसको भी अधिकार दिया गया था और प्रशासन में उसको साझेदारी दी गई थी, ये भी हमने इसमें पढ़ा। इसके अलावा ग्राम स्तर पर जो स्वायत्तता थी, यानी ग्राम स्तर पर जो लोगों को आज़ादी दी गई थी, इस प्रशासन में उच्च स्तर की थी। राजनीतिक ढांचे में होने वाले परिवर्तनों में गांव की दैनिक जीवन अप्रभावी रहता था। चोल काल में दक्षिण भारत के गांव पर्याप्त रूप में आत्मनिर्भर थे, ये भी हमने इसमें पढ़ा। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।